Hello everyone, welcome to our YouTube channel Desi Nuskhe. दोस्तों, आजकल जैसा मौसम चेंज हो रहा है, इस मौसम में नॉर्मल अगर किसी का इम्यून सिस्टम ज़रा सा भी वीक है तो ईज़िली उसको जो छोटी-छोटी बीमारियां हैं वो अपनी चपेट में ले लेती हैं, जैसे जुकाम है, कफ है, हल्की फुल्की खांसी है या बुखार है। और आजकल यही सारे सिम्टम्स मैच करते हैं हमारे कोरोना से, जो कि आजकल देश में सबसे ज़्यादा पीक पर चल रहा है। तो ऐसी स्थिति में हमें ज़रूरत है कि जैसे ही हमें कोई भी अपने शरीर के अंदर इस तरह के सिम्टम्स दिखाई दें तो हम घरेलू कुछ एक चीज़ों का यूज़ करके उसे वहीं के वहीं दोस्तों कंट्रोल कर लें। कोई ऐसा नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट हमें लेने की ज़रूरत पड़ती है जिसका यूज़ करने के बाद में वो हमारी छोटी-मोटी प्रॉब्लम्स जो हमें हो जाती हैं वो वहीं की वहीं कंट्रोल हो जाएँ। आज मैं आपको एक बहुत ही नेचुरल तरीके से बना हुआ, आयुर्वेदिक तरीके से बना हुआ एक ड्रॉप बताऊंगा, जिसका यूज़ करके आपको अगर गले में हल्की फुल्की खराश है या जुकाम है, नज़ला है, तो ये उसको कंट्रोल करता है। साथ ही साथ आपके इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। और आज के समय में इम्यूनिटी बूस्ट अगर हमारी है या इम्यूनिटी हमारी सही तरीके से काम करती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता अगर हमारी मजबूत है, तो छोटी-मोटी जो बीमारियां हैं उनसे लड़ने की हमारे शरीर की जो क्षमता है वो बढ़ जाती है। तो हमें कुछ एक ऐसी चीज़ों का यूज़ बीच-बीच में ज़रूर करते रहना चाहिए जिससे हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग रहे। जो आ, मैं आपको एक छोटा सा प्रोडक्ट बताने जा रहा हूँ, इसका यूज़ करके आप इसकी दो से तीन ड्रॉप का अगर यूज़ करेंगे और दिन में दो से तीन बार अगर यूज़ करेंगे तो जो भी आपको इस तरह के सिम्टम्स आपके अपने शरीर में दिखाई दे रहे हैं, चाहे वो जुकाम है, सिर दर्द है या नज़ला है, हल्का फुल्का फीवर है, तो ये उससे आपको रिलीफ पहुंचाएगा और साथ ही साथ आपके इम्यूनिटी को भी बूस्ट करेगा। यह है दोस्तों तुलसी मंत्रा, तुलसी ड्रॉप्स के नाम से ये आता है। ये एक तरह का इम्यूनिटी बूस्टर है। इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट, एंटी माइक्रोबियल और रिलीफ मिलता है अगर आपको कफ या कोल्ड हुआ हुआ है। पांच अलग-अलग तरह की जो तुलसी होती हैं उनके अर्क से मिलकर बना हुआ ये प्रोडक्ट है और इसकी जो ओवरऑल कॉस्ट है वो वन एटी सिक्स रुपीज़ है ट्वेंटी फाइव एम एल की। और इसके अंदर कई सारे गुण मौजूद हैं, जो विष्णु तुलसी होती है, वन तुलसी होती है, राम तुलसी, कृष्ण तुलसी, शुक्ला तुलसी, ये सारी चीज़ें इसके अंदर सारी तुलसियों को मिलाकर ये तैयार किया गया है। इसका यूज़ करने का तरीका भी बहुत आसान है। आप हल्के गुनगुने पानी में दो से तीन ड्रॉप, अगर आपको हल्का कफ है या फीवर है या आपको जुकाम है तो आप दिन में दो से तीन बार इसको लें, आ, दो से तीन बार, दो से तीन ड्रॉप डालकर। और अगर बच्चों को किसी को इस तरह की प्रॉब्लम फेस हो रही है तो वो एक बूंद डालकर उनको हल्के गुनगुने पानी में मिलाकर उनको दें। और इसी तरह से आप इसको अगर चाहते हैं तो ये एक कप चाय में भी डालकर आप इसको पी सकते हैं। जो लोग ग्रीन टी पीते हैं वो ग्रीन टी के अंदर भी इसकी एक या दो ड्रॉप को यूज़ करके पी सकते हैं। इससे आपको इंस्टेंटली रिलीफ मिलता है अगर आपके गले में दर्द है, खराश है। और इसके साथ साथ जो नॉर्मली हमारी ये अगर आप इसका यूज़ करते रहते हैं तो ये इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। अगर आपको ये बाय करना है तो ऑनलाइन आप इसको ख़रीद सकते हैं या आप अपने नज़दीकी स्टोर से जाकर भी इसको ला सकते हैं। धन्यवाद।